हेलो एवरीवन, देखिए class 8 mathematics का चैप्टर नंबर 6 यानी square and square root exercise 6.4 चल रही थी। क्वेश्चन नंबर 1 के हम 6 पार्ट कर चुके थे। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 1 के ही 7 पार्ट से आगे। क्वेश्चन एक बार पढ़ लेते हैं। Find the square root of each of the following by division method. तो हमें यहाँ पर division Method से Square root निकालना है। तो देखो सेवन्थ पार्ट है 5776, तो इसको लिख लेते हैं। इस तरह से हमने लिख लिया 5776, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, इसमें फर्स्ट स्टेप हमारी होती है कि लास्ट से इसमें पेयर बना लेते हैं, दो दो के पेयर बना लेते हैं। तो देखो सेवन सिक्स का एक पेयर बन गया, एक हमारा बन गया फाइव सेवन का, ठीक है। तो यहाँ दो पेयर बन गए। तो फर्स्ट पेयर देखते हैं, हम देखते हैं 57 है। 57 है, हमें कोई एक ऐसा नंबर देखना है कि उस नंबर को उसी से मल्टीप्लाई करने पे 57 आए या फिर इससे थोड़ा सा कम रहे। तो जैसे अगर हम यहाँ लेते हैं, तो जैसे अगर हम यहाँ लेते हैं 6, तो सिक्स सिक्स जा क्या होता है 36, इससे कम रहेगा। 7 लेता हूँ तो सेवन सेवन जा 49, ठीक है, सेवन सेवन जा 49 हो जाएगा। और अगर मैं यहाँ बाई चांस 8 ले लेता तो एट एट जा 64 हो जाता, जो कि इससे ज़्यादा हो जाता है, इसलिए हमने 7 लिया। सेवन सेवन जा कितना हो गया 49, 57 में से अगर 49 को घटाते हैं तो बचता है हमारे पास 8, ठीक है। माइनस करते हैं, इस तरह से करते हैं, और नेक्स्ट जो पेयर है वो हम यहाँ पे उतार लेते हैं। नेक्स्ट पेयर है हमारा सेवन सिक्स, तो सेवन सिक्स को यहाँ उतार लेते हैं, ठीक है। और जो ऊपर लिखा उसको यहाँ इसके नीचे लिख करके इन दोनों को प्लस कर देते हैं, ठीक है। तो 7 और 7 कितना आ जाता है, ये आ जाता है हमारा 14, और साथ में ही एक डैश लगा देते हैं ताकि नेक्स्ट स्टेप जो हम करेंगे ना, यहाँ पर वो नंबर लिखेंगे। जैसे सपोज यहाँ 5 लिखता हूँ तो 145 यानी 145 बन जाएगा। तो 145 को 5 से ही मल्टीप्लाई करना पड़ेगा हमें, फिर मल्टीप्लाई करके इतना आना चाहिए या फिर इससे थोड़ा कम आए, इससे ज़्यादा नहीं आना चाहिए, ठीक है। तो हमें यहाँ ऐसा नंबर लेना है। सपोज मैं यहाँ 6 लिखता हूँ तो 146 हो जाएगा, तो 146 को 6 से मल्टीप्लाई करके देखेंगे। तो यहाँ पे एक बार चेक कर लेते हैं, 146 को 6 से मल्टीप्लाई करने पे देखो क्या आता है। 146 को 6 से मल्टीप्लाई करते हैं, सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स, थ्री कैरी, सिक्स फोर ट्वेंटी फोर और थ्री ट्वेंटी सेवन, टू कैरी, सिक्स वन सिक्स और टू एट, ठीक है, ये आ गया। तो क्या करेंगे, 1 4 यहाँ पे लिख दिया हमने 6, जो नंबर यहाँ लिखेंगे सेम वही नंबर ऊपर लिखेंगे। तो 146 को 6 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ रहा था 876, ठीक है। माइनस करते हैं, माइनस करते हैं, रिमाइंडर क्या आ गया यहाँ पे 0। तो हमारा रूट फाइव सेवन सिक्स सिक्स की वैल्यू कितनी आ गई 76। तो हम यहाँ लिख देंगे रूट फाइव सेवन सेवन सिक्स, कितनी वैल्यू आ गई इसकी, आ गई कितनी आ गई 76। तो ये इसका आंसर आ जाता है, ठीक है। एट्थ पार्ट करते हैं।
सेवन नाइन टू वन। तो हम यहाँ इसको भी लिख लेते हैं, तो हम यहाँ लिख लेते हैं सेवन नाइन टू वन, ठीक है। यहाँ पर भी हम पेयर बना लेते हैं, लास्ट से पेयर बना लेते हैं, तो कोई एक ये बन गया ट्वेंटी वन, एक बन गया सेवेंटी नाइन। अब हम सेवेंटी नाइन देखते हैं, कोई ऐसा नंबर बताओ जिसका स्क्वायर करने पर सेवेंटी नाइन आए या इससे थोड़ा कम रहे, ठीक है। जैसे मैं यहाँ एट लेता हूँ तो एट एट जा क्या होगा सिक्सटी फोर, थोड़ा कम रहेगा इससे। नाइन लेते हैं, नाइन नाइन जा एट्टी वन, इससे ज़्यादा हो जाएगा, तो हम यहाँ एट ले लेते हैं, एट एट जा क्या होगा सिक्सटी फोर। यही हमारा मेथड है। क्या करते हैं यहाँ पे ऐसा नंबर लेते हैं जिसको इससे मल्टीप्लाई करने पे इससे थोड़ा कम आए फर्स्ट पेयर से, इससे ज़्यादा नहीं आना चाहिए, या फिर इसके इक्वल आ जाए तो भी चलेगा। यहाँ हमने माइनस कर दिया, सेवेंटी नाइन से सिक्सटी फोर को माइनस करेंगे तो यहाँ तो बचेगा ये पाँच और यहाँ बचा एक, यानी फिफ्टीन। अब नेक्स्ट पेयर उतार लेते हैं। नेक्स्ट पेयर क्या है हमारा ट्वेंटी वन, ठीक है। हम यहाँ सिंगल डिजिट नहीं उतारते हैं, हम यहाँ हमेशा पेयर में ही उतारते हैं। तो क्या बन गया वन फाइव टू वन, और जो ऊपर नंबर लिखा था एट, इसके नीचे लिख देंगे और इन दोनों को जोड़ देंगे, तो एट और एट कितना आ जाएगा सिक्सटीन, ठीक है। और साथ में ही एक डैश लगा देना है, ठीक है। डैश लगाना बिल्कुल याद रखना आप, बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि यहाँ जो नंबर लिखने वाले हैं हम, जैसे सपोज मैं यहाँ पे लिखता हूँ नाइन, तो वन सिक्स नाइन होगा, तो वन सिक्स नाइन को नाइन से ही मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और इतना आना चाहिए। हमें देखिए यूनिट प्लेस पे चाहिए वन, तो वन हमारा किन दो नंबर को मल्टीप्लाई करने से आता है, या तो वन इंटू वन आता है वन, या फिर नाइन नाइन या एट्टी वन, तब भी वन प्लेस पे वन आ जाता है। तो हम यहाँ पहले ट्राई करके देखते हैं वन सिक्स नाइन से, तो वन सिक्स नाइन को अगर हम नाइन से मल्टीप्लाई करके देखते हैं क्या आता है, देखो नाइन नाइन या एट्टी वन, एट कैरी, नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर और एट कितना आएगा sixty two, six carry, nine one जा नाइन, नाइन और सिक्स कितना आ जाएगा वन फाइव, यानी फिफ्टीन, ठीक है। तो वन सिक्स नाइन हमने यहाँ लिख दिया, नाइन जा कितना आएगा वन फाइव टू वन, ठीक है। रिमाइंडर इसका कुछ बचा नहीं, तो रूट हमने निकाल लिया। तो रूट जो हमें चाहिए था किसका सेवन नाइन टू वन, कितनी वैल्यू आ गई इसके रूट की, ये आ गई एटी नाइन, ठीक है। इस तरह से हमारा एट्थ पार्ट हो गया। नेक्स्ट पार्ट करते हैं अब। तो नाइन्थ पार्ट है फाइव सेवन सिक्स, इसका हमें Square root निकालना है, तो लिख लेते हैं पहले फाइव सेवन सिक्स। तो देखो हमें इसमें क्या करना होता है, फर्स्ट स्टेप हमारी होती है कि हमें इसके पेयर बनाने होते हैं। अब अगर यहाँ देखें तो लास्ट से पेयर हम बना रहे हैं, तो यहाँ देखें तो लास्ट का एक पेयर तो बन गया, फाइव अकेला रह गया, तो कोई दिक्कत नहीं। हम जो अनपेयर्ड पार्ट है फर्स्ट वाला यानी कि पाँच, तो हमें सबसे पहले इसी से करना है शुरुआत। तो हम यहाँ कोई ऐसा नंबर लिखेंगे जिसको अपने आप से मल्टीप्लाई करने पे फाइव आए या फिर थोड़ा कम रहे। अगर हम टू की बात करें तो टू टू जा फोर होता है, जो इससे थोड़ा कम होता है, लेकिन अगर थ्री लेते तो थ्री थ्री या नाइन, जो कि इससे ज़्यादा हो जाता। तो हम क्या लिखेंगे टू, तो टू को टू से मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आता है टू टू ज़ा फोर, ठीक है, हमने यहाँ माइनस किया, फाइव से फोर गया, वन बचा, ठीक है। अब हम नेक्स्ट पेयर को उतार लेते हैं। नेक्स्ट पेयर क्या है हमारा, सेवन सिक्स, तो हमने सेवेंटी सिक्स को उतार लिया। अब जो ऊपर जो नंबर लिखते हैं, ध्यान रखना ऊपर जो लिखते हैं उसके नीचे यहाँ पे ज़रूर प्लस करना होता है, ऊपर वाले को यहाँ नीचे लिख के ज़रूर प्लस करना होता है। तो टू प्लस टू कितना हो गया, फोर, और साथ ही यहाँ पे डैश लगा देते हैं। डैश क्यों लगाना है, क्योंकि हम यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पे एक नंबर लिखेंगे और जब ये टू डिजिट नंबर बन जाएगा तो इस टू डिजिट नंबर को यहाँ जो हमने नंबर लिखा उसी से हमें मल्टीप्लाई करना है। सपोज मैं यहाँ लिखता हूँ फोर, तो क्या हो जाएगा, फोर्टी फोर बन जाएगा। तो फोर्टी फोर को फोर से ही मल्टीप्लाई करेंगे। अगर मैं यहाँ लिखता हूँ फाइव तो बन जाएगा फोर्टी फाइव, तो फोर्टी फाइव को फाइव से ही मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब जो यहाँ नंबर लिखेंगे उसी से इस पूरी इस पूरी दो डिजिट को मल्टीप्लाई करेंगे। तो मैं यहाँ पहले एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पहले सिक्स लिख के ट्राई करता हूँ, तो नंबर बन जाएगा क्या, सिक्स। यहाँ सिक्स लिखता हूँ तो फोर्टी सिक्स बन जाएगा। फोर्टी सिक्स को पहले सिक्स से मल्टीप्लाई करके देखते हैं कितना आता है। तो सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, थ्री कैरी, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर और थ्री कितना हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन। तो ये हो जाएगा इससे ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, तो इसको नहीं लेंगे। नेक्स्ट ट्राई करते हैं, देखो ज़्यादा हो जाएगा, हम कम वाला ट्राई करते हैं। देखो यूनिट प्लेस पर हमें चाहिए सिक्स, तो सिक्स कब आता है, फोर इंटू फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन आता है, यानी यूनिट प्लेस पर सिक्स आ जाएगा, या फिर सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स। तो देखो सिक्स वाले से तो हमारा बड़ा आ रहा है, तो एक काम करते हैं फोर से ट्राई करते हैं, यानी फोर्टी फोर। यहाँ पर फोर था, एक ये फोर हमने लगाया अपने मन से, फोर से इसको मल्टीप्लाई करके देखते हैं कितना आएगा। फोर फोर जा सिक्सटीन और फोर फोर जा सिक्सटीन और वन सेवनटीन, देखो आ गया ना। तो हमें ऐसे नंबर से ट्राई करना चाहिए। तो हमने लिखा यहाँ पे फोर, यानी फोर्टी फोर को हमने किससे मल्टीप्लाई किया, फोर से। फोर्टी फोर को फोर से कर रहे हैं तो कितना आ रहा है, वन सेवेंटी सिक्स, रिमाइंडर आ गया इसका जीरो। तो इस तरह से रूट फाइव सेवन सिक्स की जो वैल्यू हमारी आ गई, square root five seventy six की वैल्यू जो आ गई वो आ गई हमारी कितनी, ट्वेंटी फोर। ये हमारा आंसर आ गया, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट करते हैं, टेंथ पार्ट है वन जीरो टू फोर, ठीक है। इसका भी हमें Square root निकालना है लॉन्ग division Method से। लिख लेते हैं वन जीरो टू फोर, पेयर कर लेते हैं लास्ट से ही, एक पेयर ये बन गया, एक पेयर ये बन गया। फर्स्ट पेयर है हमारा टेन। ऐसा नंबर लेना है हमें कि जिसको उसी से मल्टीप्लाई करने में टेन से थोड़ा कम आए या फिर टेन के बराबर आ जाए। तो हम यहाँ नंबर ले लेते हैं थ्री, क्योंकि थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री थ्री जा नाइन, इससे थोड़ा कम आएगा। अगर यहाँ फोर लेते तो फोर फोर जा सिक्सटीन, इससे बड़ा आ जाता, तो थ्री थ्री जा नाइन, तो टेन में से नाइन माइनस करते हैं कितना बचेगा, वन, ठीक है। नेक्स्ट पेयर को उतार लेते हैं। नेक्स्ट पेयर क्या है, टू फोर, ठीक है।
अब जो ऊपर लिखा थ्री, इसको इसके नीचे लिख करके प्लस करना होता है हमें, जो भी यहाँ नंबर लिखेंगे उसको यहाँ पे लाके प्लस करना होता है। थ्री और थ्री कितने हो गए, सिक्स, और यहाँ पर एक डैश लगा दे, ठीक है। अब यहाँ पे क्या नंबर लिखें कि जो ये टू डिजिट नंबर बन जाएगा, तो यहाँ वाले डिजिट से मल्टीप्लाई करने पे वन ट्वेंटी फोर आए, ठीक है। तो देखो अगर मैं यहाँ फोर लिखता हूँ तो हो जाएगा सिक्सटी फोर, तो फोर को फोर से मल्टीप्लाई करते हैं तो यूनिट प्लेस पर आएगा सिक्स, तो लेकिन हमें यूनिट प्लेस पर चाहिए फोर, तो बात नहीं बनेगी। अगर हम यहाँ ले लेते हैं टू तो क्या हो जाएगा सिक्सटी टू, सिक्सटी टू को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो देखो इतना ही आएगा। फिर भी आप एक बार मल्टीप्लाई करके चेक जरूर कर लेना। सिक्सटी टू हो गया टू लिखने से, जो नंबर यहाँ लिखा वही नंबर हम यहाँ लिखेंगे। तो सिक्सटी टू को टू से करेंगे तो कितना आ जाएगा, टू टू जा फोर और टू सिक्स जा ट्वेल्व, ठीक है, वन ट्वेंटी फोर आ जाता है। माइनस करेंगे तो रिमाइंडर कितना आ गया, जीरो, ठीक है, रिमाइंडर जीरो ही हमें आना चाहिए। रिमाइंडर जीरो आ जाता है तो जो ऊपर जो हमारा है जो क्वोशेंट वही इसका रूट होता है, यानी कि रूट जो हम निकाले थे वन ज़ीरो टू फोर, यानी जो वन ज़ीरो टू फोर का जो रूट निकाले थे उसका आंसर कितना आ गया हमारे पास, थर्टी टू, ठीक है। तो ये हमारा आंसर आ गया। ओके, बाकी के पार्ट हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, नहीं तो वीडियो हमारी ज़्यादा लंबी हो जाएगी। Okay, thank you.